तो परताब सिंग खाचरी अबास की प्रेस कॉनिफरेंस बिस वक्त चल रही है चलिए सुनते हैं उठाया राजस्तान पहला स्टेट है जहांपर बच्चे फ्री में यात्रा करते हैं एक्जाम देने के लिए जाते है तो रोड़वेज और बसे जहांपर अजिद्वार के लिए फ्री ऑ फ्री ऑफ प्री आपर यहांच योजना है और अब बड़ा प्रोग्राम हम, सुद के लिए यूद प्रोग्राम, मुख्यमंत्री की अद्देक्स थाम जो मिटिंग उसमें ये भी तैक किया गया कि सुद के लिए यूद अभियान पूरे दो साल तक लगातार, चले मिलावट खोरों के खिलाब सक्त कारवाई हो और इसके लिए जो भी सक्त से सक्त कारवाई हम कर सकते हो, करेंगे लेकिन मिलावट खोरी बंद होनी चाहिए, इससे बड़ा पाप कुछ नहीं हो सकता यदि कोई व्यक्ति मावे में मिलाता है खाने की चीजों में मिलना मिलाता है दाल में मिलाता है जूस में मिलाता है इससे बड़ा पाप कुछ हो सकता है क्या इस पाप से कोई बच सकता है कि मेरी आवाज कोई मिलावट खोर सुन रहा है उसावधान हो जाए खरीदता है वो सामा ने दिए एक्सपारी डेट का तो भार फेंगो मावा खराब है समोसा खराब है कचोरी खराब है खाने पिने की वस्तू खराब है इसको लेकर खुद मुख्यमंतरी और पूरी कैबिनेट चिंतित थी उसके लिए बड़ा अभियान चलाएंगे निरोगी राजस्तान अभियान आप जानते हैं लगातार यह अभियान चले वह अभियान चलेगा राजस्तान की हमने सिलकों से नीती बनाई मुख्यमंतरी करनादय करनादयान योजना है मुख्यमंतरी एकल नारी सम्मान पहेंसन योजना है यह सब योजना है चल रही इनकी मॉनिट करना हर प्रबारी मंत्री की जिम्मेदारिय मुख्य मंत्री व्रद्य जन संवान यूजन यह उब में 25 से कम आयू को 750 रुपे देते हैं महींने के पचास पॉइंट अट्याशी लाग व्रदेजन को मतलब पचास लाख 51 लाख लोगों को जो बुजूर गहें उनको राजस्तान की सरकार हर महीं ने साथ सो पचास रुपे और जो पिचेतर वर्ष से ज़्यादा है उनको एक हजार रुपे हम देते हैं यह पहला इस्ट्रेट है राजस्ता 51 लाख लोगों को मतलब 51 लाख परिवारों में तो 5 से भी गुणा करों तो धाई करोड लोगों के तो यह पहुँच रहे हैं धाई करोड जन संख्यात है मुखे मंत्री विषेज योगेजन संबान पेंशन योजना इसमें भी हम लगबग 6 लाख लोगों को 5.82 लाख विषेज योगेजन को 1338 करोड रुपे की साहिता जा रही है और 13,380 करोड रुपे बुजुर्गों को जा रहे हैं पालन यार योजना चली रही है उसमें भी उनको 500 रुपे प्रतीमा प्रतीमा 6-18 वायुवर के बच्चे उनको 1000 रुपे प्रतीमा और वस्त स्वेटर जूते आ दिये तो 2000 रुपे वार्सिक अतिरिक एक मुस्त साहिताम्त करते हैं यह जो जितनी योजना है रास्तान कृसी प्रहसंस करन कृसी वह सा आज यह सारी डिसक में वह पुराने बने वह तीन वर्स में कोरोना संकट के दोरान हमने कोई कमी नहीं रखी वह यह बात आई कि कोरोना बढ़ रहा है और उसमें यह तैग किया सरकार ने के किसी भी बच्चे को ऑफ-लाइन एक्जाम देने के लिए कोई स्कूल मजबूर नहीं कर सकता बच्च अब बच्चा देने जाता है वह भी देगा स्कूलों में कोरोना फैला है तो ऐसी स्कूलों में पूरी मॉनेटरिंग अब खुद मुख्यमंत्री जी सब जगे एक साथ वीडियो कॉन्फरेंसिंग करके कलेक्टर्स के साथ सब के साथ बात चीत करके इसमें क्या कर सकते हैं मुख्यमंत्री जी खुद ग्रह विबाग के साथ बात करके मैडिकल डिपार्टमेंट के साथ बात करके जल्दी डाइरेक्शन देगे आज की जो मिटिंग हुई है उसमें लोगों में उत्सा हुमंग था 20 सूत्री कारेक्रम 2006 के 20 सूत्र हैं गरी भी अठाओ जन्शक्ति, क प्रसासन गाओं के संग और सैरों के संग अभियान में जो अभियान रुकने वाला नहीं है पांच पट्टे बार्टे बाट दिये बाकि पट्टों में कोई बंदर बात करना चाहिए चलेगी नहीं वैसे अधिकारियों किलाब सक्तकार वाई होगी कोई अधिकारी बचेगा नहीं इसलिए ये तया बात है कि चाहे कुछ भी हो जाए ये इस तरह के जो भी प्रोग्राम है उन प्रोग्राम्स में सब का काम करना सरकार के नियम काइदे कानून के तहत जो छूट मिली है वो छूट लोगों तक पहुंचाना ये अधिकारियों की क्रमचारियों की जिम्मेदारी है आज की जो मिटिंग थी वो सब मंत्रियों के आपस में बात चीत हुई सब के सुजाव लिए सब ने अपने अपनी बात कही प्रसाशन गाओं के संग सेरों के संग अभियान में क्या कर सकते हैं मुख्यमंत्री चिलिजी भीमा यूजना उस पर भी मुख्यमंत्री जी मॉनिंटरिंग करेंगे तो ज़्यादा से ज्यादा कैसे कैसे बचाव कर सकते। मैं सब लोगों से अपील करूँ गा मास्क लगाएं बीड में कम जाएं क्यों कि बहुत ज्यादा ताधाद में कर रहा है बारा बच्छे एक स्कूल के पॉजि रामने के ये जो वैक्सिनेसिन प्रोग्राम है हमारा नेस्टन्य है के बराबर है हम एप और नहीं के लगवाई कर लगोई है तो प्रोबलभाBlल नहीं लगा रहा हूं रहा है हुएagn किसीन एक भी नहीं है तो बड़ा प्रोब्ला हपिंए ना कोई मरने वाला है वैक्सीन से फायदा होता है मरोगे हैं तो खुद मरोगे की के सरकार आपको खुद की जिम्मेदारी आप सेकंड वैक्सिन लगवाएं राजस्तान का वैक्सिन का अखना बहुत अच्छा है घरगर हम लोगों को भेज रहे हैं इसकी मौनिटरिंग करके सारा काम करेंगे आज की मिटिंग बहुत अच्छे वातावन में हुई सब का जो अच्छा का समाधान करना अर्व्यक्ति की मदद करना लोगों के बीच में रहकर जन सिवक्त बनकर हाज जोड कर काम करना यह हमारी सरकार का टार्गेट है उस टार्गेट पर हम काम करेंगे भी हमसे कुछ सिकायत हो आप हमारे पास आ सकते हैं मैं बता सकते हैं सब का सम्मान करेंगे सब का काम करेंगे तीन साल पूरे होने पर सब प्रभारी मंतरी जैलोज साब ने कह दिया अपने अपने चिलों में जाएंगे डिस्टिक लेवल पर पर जो भी प्रोग्राम होंगे मुख्यमंत्री जी उसको लेकर अधिकारियों को इने डाइरेक्शन दियें कितने उ दर्वाजा खुला रखना है मिलना है लोगों से काम करने लोगों से और खुद चीफ मिनिस्ट्र ने कह दिया तीन वर्ष पूरे हो जाएंगे हमारे दिसंबर तीन वर्ष पूरे होने पर तो बड़ा कारिक्रम हो गाई क्योंकि भारतिय जंता पार्टी के साथ तो दिक्कत य जूटके जनरेटर ये सारे बीजेपी के बड़बोले निता हैं बड़ी बड़ी भातें करते हैं इनके प्रबारी आये थे अरुन सिंग जी जिनका नाम है ऐसे की ऐसे वो गल्लम नगरों धरियावद में भासन दे रहे थे यहां पे कह रहे हैं कि मुख्यमंत्री इस्तिफ को नहीं ये देश विरोधी हैं सब कह दिया बेचारे लाल किले में चलेगे कहां जाती भीड़ कई खाली मिले की जाएंगे और उनके पिछे पढ़ गए अब वापस आपने विड्रोई करने थे ये बिल्तों पहले ही दिन करने ते तो काला मूँ तो आपने करा हैं तो इस् फिला लो कि जया है।